इस वीडियो का टोपिक है इट इज टाइम इट इज टाइम टू इट फूर खाना खाने का समय हो गया है इट इज टाइम टू टेक ब्रेकफास्ट ब्रेकफास्ट लेने का समय हो गया है इट इज टाइम फॉर 4 के बाद में हम noun का use भी कर सकते हैं जैसे 8 is time for tea चाय का समय हो गया है 8 is time for coffee कोफी का समय हो गया है 8 is time for food खाने का समय हो गया है 8 is time for breakfast breakfast का समय हो गया है 8 is time for coaching कोचिंग का समय हो गया है 8 is time for interval interval का समय हो गया है तो आपने देखा कि हम 8 is time के बाद 8 is time के बाद हम 4 का use करके भी उसके बाद 4 के बाद हम noun का use कर सकते हैं जैसे टी, कोफी, फूड, ब्रेकफास्ट, कोचिंग, इंटरवेल कि it is time for tea चाय का समय हो गया है Thank you, have a nice day फिर मिलते हैं हमारी अड़ी वीडियो में मिलते हैं झाल ес देखां झाल